Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friend, tech sky classes में आपका स्वागत है। टेक्निकल और नॉन टेक्निकल परीक्षाओं के चुनिंदा विषयों और प्रश्नों के लिए बने रहे हमारे चैनल टेक स्काई के साथ। और जो स्टूडेंट चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारी वीडियो के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक और कमेंट करके हमारा प्रोत्साहन बढ़ाएँ।
गुड मॉर्निंग क्लास। दोस्तों आज का जो लेक्चर होगा वो हमारा होगा AND GATE पर। किस पर? AND GATE पे। तो हम लोग आज AND GATE में जानेंगे कि AND GATE होता क्या है, इसका ऑपरेशन क्या है, इसका सिंबल कैसा होता है, और हम इसका ट्रुथ टेबल देखेंगे और साथ ही साथ हम इसका इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम देखेंगे कि यह कैसे वर्क करता है। क्लियर है? तो हम इसके थियरी पे देख लेते हैं। थियरी बहुत बड़ी नहीं है, बस सिंपल सा आपको जानना है कि यह होता क्या है। ठीक है? तो the AND operation is defined, the AND operation is defined as the output of the output of an AND gate is 1 if all the input are 1। दोस्तों सिंपली इसका कहने का मतलब यह है कि एंड, एंड का मतलब क्या होता है? गुणा करना। एंड का मतलब क्या होता है? गुणा करना। अगर हम मैथमेटिकल ऑपरेशन में अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो हम क्या करते हैं? मल्टीप्लिकेशन करते हैं, यानी कि गुणा करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा AND GATE है, इसका जो हमारा ऑपरेशन होता है, ठीक है, इसका जो ऑपरेशन होता है उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? उसको हम डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। और डॉट का मतलब क्या होता है? गुणा करना या फिर मल्टीप्लाई करना। ठीक है, गुणा करना या फिर मल्टीप्लाई करना। तो इसका जो हमारा फंक्शन होता है वो फंक्शन हम लिखते हैं इस तरह से। इसका जो फंक्शन होता है, फंक्शन को इस तरह से लिखा जाता है, जैसे हमारा आउटपुट हो गया y is equal to, दो इनपुट हैं, दो इनपुट के लिए तो क्या रहेगा, पहला इनपुट ए एंड दूसरा इनपुट बी। तो इसका जो हमारा रिजल्ट लिखा जाता है तो लिखा था ए डॉट बी। तो ये हमारा क्या होता है, AND GATE का फंक्शन होता है। क्या होता है? AND GATE का function y is equal to A dot B, यानी कि आउटपुट बराबर फर्स्ट इनपुट गुणे दूसरा इनपुट। अब हम क्या करते हैं, इसका हम ट्रुथ टेबल ड्रॉ करेंगे। तो ट्रुथ टेबल ड्रॉ करने से पहले हम इसका सिंबल देख लेते हैं। सिंबल आपको पता ही है क्योंकि फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको बता दिया है। तो सिंबल जो होता है इसका कुछ इस प्रकार से होता है।
इस तरह से करके ये और ये हमारे हो गए दो इनपुट, एक इनपुट हो गया ए, दूसरा हो गया बी, और ये हो गया हमारा रिजल्ट आउटपुट। तो आउटपुट का क्या हो जाएगा, ए डॉट बी हो जाएगा। तो अगर दोस्तों हम सिंबल को ध्यान से देखें और इसके रिजल्ट को अगर हम देखें तो एनालिसिस करने पे हमको ये मिलेगा कि इसका आउटपुट कब एक होगा, जब हमारे दोनों इनपुट वन होंगे तभी इसका आउटपुट क्या होगा, वन होगा। अदरवाइज एक भी इनपुट अगर जीरो होगा तो आउटपुट हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है? तो अब हम देख लेते हैं इसका truth table for input, sorry two input. कितने इनपुट, टू इनपुट। तो जो हम अब सत्य ता, इसकी सत्य तालिका जो हम बनाएंगे, सत्य सारणी जो बनाएंगे वो कितने इनपुट के लिए है, दो इनपुट के लिए है। तो चलिए हम ड्रॉ कर लेते हैं टेबल को। तो ये रहे हमारे ट्रुथ टेबल। अब हम इसको क्या करेंगे, टू इनपुट वेरिएबल लिए हैं तो टू इनपुट वेरिएबल है तो ये कितना हो जाएगा, इसके आउटपुट के कॉम्बिनेशन टू की पावर टू, यानी कि कितना हो जाएगा फोर। अगर हमारा इनपुट जो है दो है तो आउटपुट की कॉम्बिनेशन कितना बनेगा, चार स्थितियाँ बनेंगी हमारे आउटपुट की। तो हमें देखना है कि कब हमारा जो आउटपुट है वो मैक्सिमम मिलता है यानी कि हायर मिलता है, और कब हमारा आउटपुट जो रहता है वो लो रहता है। सिंपल सा एक उदाहरण होता है, जैसे हमारा कैलकुलेटर होता है, कैलकुलेटर में अगर हमें जोड़ना होता है बहुत सारे नंबर्स को हम इनपुट करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमको ऐड करना है two plus three plus four, add किए, कैलकुलेटर हो गया हमारा, ठीक। कैलकुलेटर में हम क्या किए, नंबर टू प्रेस किए, फिर थ्री प्लस फोर प्रेस किए, अब इसको हमें ऐड कर देंगे। तो ऐड करने के बाद हमारा टोटल रिजल्ट कितना आएगा, चार तीन सात दो नौ, यानी कि आउटपुट हमारा एक डिस्प्ले हुआ ना, यानी कि यहाँ पे हमने तीन नंबर को ऐड किया तो हमको एक आउटपुट डिस्प्ले हुआ। यानी कि इसी तरह से हम कैलकुलेटर में भी इसका यूज करते हैं, ठीक है। और जो हमारे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स यूज होते हैं वहाँ पे भी हम इन गेट का यूज करते हैं, क्योंकि हमारा जो गेट होता है वो वन और ज़ीरो पे ही फंक्शन करता है और किसी नंबर पे फंक्शन नहीं करता है। तो इसी के तो हम चलिए टेबल को देख लेते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, दो इनपुट है तो पहला हमारा कंडीशन हो जाएगा जीरो जीरो का। पहला केस क्या हो गया, जीरो जीरो, तो हमारा आउटपुट कितना आएगा, ए में बी है यानी कि ए गुणे बी यानी जीरो जीरो, तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जीरो का मतलब लो होता है और वन का मतलब होता है हाई। तो जब हमारा सिग्नल लो है तो हमारा आउटपुट क्या होगा, लो प्राप्त होगा। जीरो वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन, यानी कि एक सिग्नल लो और एक सिग्नल हाई, तो हमारा आउटपुट क्या हो जाएगा, लो। क्लियर है? यानी कि जब हम लो में हाई का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। जीरो में वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो सॉरी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
हो जाएगा ना। जीरो में वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। फिर अगर हम ए को हाई कर दिए वन और इसको हम लो कर दिए तो भी हमारा आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ पे हम इसको हाई और इसको लो रखते हैं तो आउटपुट क्या मिलेगा, लो मिलेगा। लेकिन अगर हम इनपुट में दोनों सिग्नल को हम हाई रखते हैं तो आउटपुट हमको क्या मिलेगा, वन। यानी कि जब दोनों इनपुट हमारे हाई होंगे तो आउटपुट मिलेगा हमको हाई। यानी कि इस कंडीशन में जब हमारे AND GATE में सारे के सारे सिग्नल हाई होंगे तभी हमको इस पे आउटपुट मिलेगा, अदरवाइज हमको आउटपुट नहीं मिलेगा और सिग्नल हमारा क्या रहेगा, लो रहेगा। सपोज that हम कोई पाँच वोल्ट की बैटरी लेते हैं, ठीक, तो जब हमारा सिग्नल वन होगा यानी कि जब हमारा इनेबल होगा, हाई होगा, तब मैक्सिमम वोल्टेज कितना दिखाएगा, फाइव वोल्टेज। अदरवाइज हमारा मिनिमम कितना रहेगा, जीरो रहेगा। ठीक है, जीरो का मतलब रेफरेंस या फिर ग्राउंड वोल्टेज, और प्लस फाइव या मैक्सिमम जितने भी नंबर हम लेंगे उसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, वन से रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर है। चलिए देखते हैं कि हमारा जो AND GATE है वो वर्क कैसे करता है। इसको हम एक सर्किट के डायग्राम की सहायता से हम इसकी क्रियाविधि को क्या करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहले हमारा केस फर्स्ट होगा। सबसे पहले केस फर्स्ट हमारा क्या होगा कि जब दोनों इनपुट हमारे क्या होंगे, लो होंगे। ठीक है, when both input are zero या लो। ठीक है, यानी कि जब दोनों input A is equal to zero, B is equal to zero, तब आउटपुट हमारा क्या रहता है, y is equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं y is equal to A dot B, तो ए की वैल्यू जीरो डॉट बी की वैल्यू जीरो, तो कितना हो जाएगा, जीरो। ठीक है, तो हम इसके लिए एक सर्किट ड्रा करते हैं, देखते हैं कि क्या वो सर्किट जो है वो हमारे चारों के चारों case, case one, case two, case three और केस फोर के लिए सही है या फिर नहीं है। उस सर्किट को हम इस ट्रुथ टेबल से वेरीफाई करेंगे। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो क्या हो रहा है कि जब कोई भी एक सिग्नल हमारा अगर लो हो रहा है तो आउटपुट हमारा जीरो हो जा रहा है। ठीक है, यानी कि ये अगर देखें तो हम सीरीज का केस मिल रहा है क्या, जैसे हमारे सीरीज होता है ना, सीरीज होती है ना, अगर बीच से अगर हम उसको ब्रेक कर दें, बीच से उसको हम ब्रेक कर दें तो क्या होगा, कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, यानी कि आउटपुट हमको नहीं मिलेगा। तो सेम चीज़ हम इस पे अप्लाई करके देखते हैं, यानी कि जो हमारा AND GATE है वो किस सर्किट को रिप्रेजेंट करता है, series circuit को। ठीक है, तो ये रहा हमारा, ये हमारा बल्ब है और हमने यहाँ पे दो स्विच ले लिए, एक स्विच हो गया ए और एक स्विच हो गया बी। ठीक है, तो केस फर्स्ट में हम क्या करेंगे, दोनों स्विच को हम ओपन रखेंगे तो क्या बल्ब जलेगा, नहीं जलेगा, क्या रहेगा, ये ऑफ रहेगा। यानी केस वन में अगर दोनों इनपुट हमारे लो हैं, यानी कि इस पर कोई सप्लाई नहीं मिली है, क्योंकि जब ओपन हो गया तो सर्किट ब्रेक कर दिया और करंट का फ्लो नहीं होगा, इसलिए क्या हो जाएगा, ऑफ रहेगा। अब हम देखते हैं कंडीशन नंबर टू।
अब है हमारा case number second. Case number second हमारा क्या कहता है कि when A is equal to zero and B is equal to one, यानी कि जब ए हमारा लो रहेगा, ओपन रहेगा और बी हमारा क्लोज रहेगा, तो देखते हैं आउटपुट हमारा क्या मिलता है। तो इसका फंक्शन क्या कहता है, y is equal to A dot B. तो ए का हो गया जीरो और बी का हो गया वन, तो कितना हो जाएगा, जीरो। यानी कि इस केस में भी जो हमारा सर्किट होगा वो सर्किट हमारा क्या रहेगा, सर्किट तो हमारा एक ही है क्योंकि उसी सर्किट को हमें वेरीफाई करना है। यहाँ पे हो गया switch A, switch B. Switch B हमारा क्या है, क्लोज है। स्विच बी क्या है, क्लोज है, और स्विच ए हमारा ओपन है। तो क्या इस कंडीशन में भी हमारा ये बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा। क्या रहेगा, ये ऑफ रहेगा। तो बढ़ते हैं केस थर्ड की तरफ। केस थर्ड हमारा क्या कहता है, केस नंबर थर्ड जो है वो ये कहता है कि जब A is equal to one and B is equal to zero, तो आउटपुट क्या होगा हमारा, ए डॉट बी, यानी कि वन इंटू जीरो बराबर जीरो। यानी कि इस केस में भी हमारा आउटपुट क्या रहेगा, जीरो रहेगा, और जो हमारा बल्ब रहेगा वो ऑफ रहेगा। ठीक है, तो इसको हम इसी सर्किट में आपको दिखाते हैं, आप लोग अलग से इसको बना लीजिएगा। तो ए हमारा क्या रहेगा, क्लोज हो जाएगा, और बी हमारा क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो इस केस में भी हमारा सर्किट रहेगा क्या, वर्क नहीं करेगा। अगला है केस नंबर फोर। अगला केस क्या है, A is equal to one, B is equal to one. तो आउटपुट क्या हो जाएगा, ए इंटू बी बराबर वन इंटू वन बराबर वन। यानी कि इस केस में अगर हमारा जो आउटपुट, अगर दोनों आउटपुट हमारे क्या हैं, हाई हैं, तो आउटपुट हमारा क्या मिलेगा, हाई मिलेगा। दोनों इनपुट अगर हमारे हाई हैं तो आउटपुट क्या मिलेगा, हाई मिलेगा। तो हम इसका सर्किट ड्रॉ करते हैं। ये रहा हमारा सर्किट। ठीक है, स्विच ए और स्विच बी। तो स्विच ए हमारा क्या हो गया, क्लोज हो गया। स्विच बी हमारा क्या हो गया, क्लोज हो गया। तो अब देख रहे हैं तो हमें ये पूरा का पूरा सर्किट कंप्लीट हो रहा है ना, यानी कि अब हमारा जो बल्ब हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। क्लियर है। तो AND GATE से हमें ये पता चलता है कि अगर हमारे सारे के सारे इनपुट, जो भी इनपुट रहेंगे वो हाई रहेंगे, वन रहेंगे, तभी हमको आउटपुट मिलेगा। अदरवाइज एक भी इनपुट अगर लो होगा तो हमें कोई आउटपुट नहीं मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग नोट करके इसको लिख लीजिए कि अगर कोई एक इनपुट जीरो होता है तो AND GATE में आउटपुट क्या रहेगा, जीरो रहेगा। क्लियर है।
अगला जो है वो है लॉ ऑफ AND GATE, ठीक है, यानी कि AND GATE के क्या नियम होते हैं। दोस्तों AND GATE के लॉ से ही हमें आगे क्या करना है, सर्किट को सॉल्व करने हैं और बहुत सारे फंक्शन हमारे क्या करने हैं, सॉल्व करने पड़ेंगे। अभी हम आगे आपको के मैप पढ़ाएंगे तो के मैप में भी आपको क्या होगा, इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो इन सारी चीज़ों को आप लोग क्या करेंगे, नोट्स बना लेंगे और आप लोग उसको लिख लेंगे और याद कर लेंगे। तो जितनी चीज़ें बोली जाती है उसको आप लोग नोट में लिख लिया करिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि हम लॉ, जो लॉ है AND GATE का वो क्या कहता है। तो सबसे पहले अगर हम ए में जीरो करते हैं तो क्या मिलेगा हमको, जीरो मिलेगा, मिलेगा। उसके बाद अगर हम ए में वन का गुणा करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, ए मिलेगा, मिलेगा। यानी कि जो इनपुट हम देंगे वही सेम इनपुट हमको क्या होगा, आउटपुट पे मिलेगा। यहाँ पे कुछ भी अगर हम दे रहे हैं, अगर हम जीरो से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो सब क्या हो जा रहा है हमारा, जीरो हो जा रहा है। इसी तरह अगर दो सेम इनपुट हैं हमारे, ठीक है, दो सेम इनपुट हैं ए ए, तो आउटपुट हमारा क्या हो जाएगा, ए ही रहेगा। यानी कि जैसे मान लीजिए अगर ये भी वन है और ये भी वन है तो ए की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। अगर इसको हम जीरो करते हैं, इसको जीरो करते हैं तो भी हमारा जो आउटपुट है वो क्या होगा, जीरो मिलेगा, ठीक है। तो ये रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, आगे आपके लिए बहुत ही काम देगा ये, क्योंकि सर्किट को अभी आपको सॉल्व करना है। पिछले वीडियो में हमने आपको और गेट का लॉ नहीं बताया था, इसलिए हम आपको इसमें और गेट का लॉ बता देते हैं, ठीक है। और गेट का हम लॉ बता देते हैं। तो और गेट में क्या होता है कि अगर इनपुट ए है या फिर कोई भी वेरिएबल ए है, उसमें हम जीरो ऐड करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, जो इनपुट हमने दिया है वही मिलेगा। ए में अगर हम कोई चीज़ ऐड करते हैं हाई सिग्नल, तो हमको क्या मिलता है, यहाँ पे वन ही मिलेगा। क्यों? क्योंकि अगर ए की वैल्यू जीरो है तो वन को ऐड करेंगे तो वन मिलेगा। अगर हम वन है, ए की वैल्यू वन कंसिडर किए हैं तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी कि हाई सिग्नल मिलेगा। और अगर हमारा ए प्लस ए हो रहा है तो भी हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, ए ही मिलेगा। Suppose that zero plus zero zero, one plus one one. Clear है? उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।